तो वेलकम Students, मैं ajazladdan फिर से आपका स्वागत करता हूं आपका अपना favourite YouTube channel brilliant knowledge में। तो आज की इस वीडियो में हमारे सामने यहाँ प्रश्न है कि भूकंपीय तरंगों से आप क्या समझते हैं, प्रमुख मतलब मेन मेन भूकंपीय तरंगों के नाम लिखिए। यानी हमें इस प्रश्न का दूसरा भाग में यहाँ पे कहा गया है कि हमें भूकंपीय तरंग जो है उसका केवल नाम लिखना है, केवल नाम लिखना है, उसका एक्सप्लेनेशन नहीं करना है। तो अब इस प्रश्न का पहला भाग में क्या कि भूकंपीय तरंग से आप क्या समझते हैं। तो उत्तर में जाने से पहले आपको मैं थोड़ा सा और स्पष्ट कराना चाहता हूं कि भूकंपीय तरंग क्या होता है। जैसा कि यहाँ पे तरंग है, तरंग का मतलब होता है लहर। तरंग का मतलब क्या होता है? लहर। पानी का भी लहर होता है तो हम पानी का तरंग बोलते हैं उसको। लहराता है तो हवा का लहर को हम लोग उसको भी तरंग बोलेंगे। अब यहाँ पे है भूकंपीय, यहाँ तरंग के आगे में है भूकंपीय। भूकंपीय का मतलब होता है भूकंप का, क्या होता है? भूकंप का। तो भूकंपीय तरंग मतलब भूकंप का तरंग, यानी भूकंप के दौरान जो लहर आता है उसी को हम लोग भूकंपीय तरंग बोलेंगे। तो भूकंप के दौरान किस प्रकार का लहर आता है कि भूकंप के दौरान जो है जमीन हिलने लगता है, जमीन कंपन करने लगता है। तो उसी जमीन के कंपन को, जमीन के हिलना को ही हम लोग यहाँ पे तरंग कहेंगे, क्योंकि ये भूकंप से आता है इसलिए इसका नाम रखेंगे भूकंपीय तरंग। यानी भूकंपीय तरंग का मतलब हुआ जमीन का कांपना, जमीन का हिलना को ही हम लोग भूकंपीय तरंग कहेंगे। तो आइए इस प्रश्न के उत्तर को और बारीकी से समझ लेते हैं। यहाँ पे कि भूकंप की स्थिति में, यानी जब भूकंप होता है तो भूकंप होने की स्थिति में भूमि विभिन्न प्रकार की कंपन करती है। जब भूकंप आने की स्थिति में, जब भूकंप आता है तो जमीन जो है ना विभिन्न प्रकार की कंपन करती है, विभिन्न प्रकार से हिलता है। यानी जमीन कंपन करेगा, हिलेगा तो वो कई तरह से हिलता है, कई प्रकार से हिलता है। और देखिए, तो भूकंप के दौरान उत्पन्न होने वाले विभिन्न कंपन को भूकंपीय तरंग कहते हैं। यानी स्पष्ट आपको पहले ही करा चुके हैं कि भूकंप के दौरान उत्पन्न होने वाले विभिन्न कंपन, यानी भूमि जो कांपता है, कंपन का मतलब कांपना, तो भूकंप के दौरान जो है भूमि जो है विभिन्न प्रकार का जो कंपन करता है, कांपता है, उसी कंपन को भूकंपीय तरंग कहते हैं। इन तरंगों का वेग भिन्न भिन्न होता है। वेग का मतलब स्पीड जो है, इनका स्पीड क्या होता है? भिन्न भिन्न होता है, इसका चाल भिन्न भिन्न होता है। अब आगे देखिए कितने प्रकार के हैं।
भूकंप के दौरान उत्पन्न होने वाले तरंगे निम्नलिखित हैं, यानी तीन प्रकार के तरंग हैं। जब भूकंप होता है तो उसके दौरान तीन प्रकार के तरंग उत्पन्न उत्पन्न होता है, यानी भूकंप के दौरान पृथ्वी तीन प्रकार से कंपन करता है और प्रत्येक कंपन को अलग-अलग नाम दिया गया है। पहला कंपन मतलब तरंग क्या है, देखिए पहला है प्राथमिक तरंग। प्राथमिक का अंग्रेजी होता है प्राइमरी, इसलिए पहला लेटर पी से इसको पी तरंग कहा गया है। प्राथमिक मतलब पी तरंग। और दूसरा है द्वितीय तरंग, द्वितीयक तरंग भी बोलते हैं। तो द्वितीय तरंग मतलब सेकेंडरी, सेकेंडरी मतलब इसका पहला लेटर यस है, तो द्वितीय तरंग को यस तरंग भी कहते हैं। और अंत है, अंत में जो तरंग है वो है दीर्घ तरंग। दीर्घ का अर्थ होता है लोंग, इसका पहला लेटर यल है तो इसलिए दीर्घ तरंग को यल तरंग भी कहते हैं। तो यहाँ पे वीडियो समाप्त होता है। इस तरह का और भी वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल के Playlist में जाकर के देख सकते हैं। धन्यवाद।